नमस्कार, आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। जन्माष्टमी का त्योहार हर वर्ष भाद्रपद कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। जन्माष्टमी का त्योहार का मतलब है कृष्ण जी का जन्म दिवस। इस दिन कृष्ण जी का जन्म हुआ था। अगर मैं ज्योतिषी दृष्टि की बात करूं, पंचांग की बात करूं, तो कृष्ण जी का जन्म भाद्रपद कृष्ण पक्ष के महीने में अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। इसीलिए हर वर्ष ये त्योहार इसी दिन मनाया जाता है जब अष्टमी तिथि हो और रोहिणी नक्षत्र हो। उसके लिए शुभ समय क्या होता है? माना जाता है कि कृष्ण जी का जन्म रात्रि 12 बजे के आसपास हुआ था, तो इसीलिए जब निशीथ काल का वर्णन होता है, जब भी निशीथ काल होता है उस दौरान श्री कृष्ण पूजा करी जाती है, उनका जो बाल्य स्वरूप है उसका पूजन किया जाता है। बाल्य स्वरूप से यह भी बहुत बार कंफ्यूजन होता है कि जब भी हम कृष्ण जी पूजा करते हैं जन्माष्टमी के दौरान खासकर, तो घर पर उनके कौन से स्वरूप की पूजा की जाए, बाल्य स्वरूप की पूजा की जाए या फिर पूजा स्थल पर राधा कृष्ण की फोटो रखी जाए या फिर बंसीधारी कृष्ण की फोटो रखी जाए या फिर आप शालिग्राम या फिर उनका जो लड्डू गोपाल एक स्वरूप है उसकी पूजा करें। इस स्वरूप के लिए भिन्न भिन्न मान्यताएं हैं कि आपको फ्रीडम है पूरी कि आप किसी भी स्वरूप की पूजा कर सकते हैं, पर खासकर जन्माष्टमी के अवसर पर हम बाल्य स्वरूप की पूजा करते हैं। और अगर मैं आपको एक एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, एक रेमेडियल पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं, तो आपको अलग-अलग अपने उद्देश्य के अकॉर्डिंग कृष्ण जी के अलग-अलग स्वरूप की पूजा करनी चाहिए। जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि दाम्पत्य जीवन में आपके सुख समृद्धि बनी रहे, खुशहाल दाम्पत्य जीवन रहे, तो आपको क्या करना है, राधा कृष्ण की जो फोटो है उसकी पूजा करनी है। अगर आप संतान के इच्छुक हैं और काफी समय से आपके संतान नहीं हो रही है या किसी भी तरीके से आपको उसमें हर्डल्स आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, तो आप उनके बाल्य स्वरूप की पूजा कीजिए। और अगर आप ओवरऑल घर के अंदर सुख समृद्धि शांति चाहते हैं तो आपको बंसीधारी जो कृष्ण जी की मूर्ति होती है या कृष्ण जी की फोटो होती है उसकी आप पूजा कीजिए। फोटो और मूर्ति में भी ये बहुत कंफ्यूजन रहता है कि हम घर में फोटो रखें या फिर मूर्ति की पूजा कीजिए। देखिए, जब हम घर की बात करते हैं तो वहां पर मंदिर नहीं यूज करते, हम पूजा स्थल होता है। कहा जाता है कि घर में मंदिर नहीं होता और मंदिर में घर नहीं होता। दोनों ही चीजें वास्तु पॉइंट ऑफ व्यू से कह लीजिए या एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से गलत है कि आप अगर घर में मंदिर बना लीजिए या मंदिर में कई बार देखा गया है कि पुजारी जो होते हैं या और जो मंदिर के वर्कर्स होते हैं वो मंदिर में ही सो जाते हैं, ऐसा करना भी उनके लिए अनुचित होता है। तो करना क्या है आपको, आपको घर के अंदर कृष्ण जी की फोटो रखिए या फिर उनकी 3 या 4 इंच तक की कोई भी आप मूर्ति जो है कृष्ण जी की रख सकते हैं। अब बात आती है कि जन्माष्टमी पर आपको पूजा जो है कब करनी है इस साल। देखिए, मैंने आपको बताया कि जन्माष्टमी भाद्रपद कृष्ण पक्षी अष्टमी तिथि को आता है और साथ ही में अगर रोहिणी नक्षत्र भी उस दिन होता है तो यह बहुत ही शुभ समय हो जाता है, क्योंकि कृष्ण जी का जन्म रोहिणी नक्षत्र में ही हुआ था।
अब इस साल क्या पोजीशन बन रही है, इस साल जो अष्टमी तिथि है वो 18 अगस्त को रात्रि से आरंभ हो रही है और ज्योतिषीय दृष्टि से ये देखा जाता है जो भी तिथि में सूर्योदय होता है उस तिथि को कंसीडर किया जाता है। अब जब अष्टमी तिथि 19 तारीख को आएगी तो 19 तारीख को अष्टमी तिथि रात को दस बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी और 18 अगस्त को नौ बजकर बीस मिनट में रात को आरंभ होगी। तो ऐसे में क्या है, अष्टमी तिथि के दौरान आपको कृष्ण जन्माष्टमी का अवसर जो है, कृष्ण जन्माष्टमी का जो फेस्टिवल है उसको सेलिब्रेट करने की तिथि जो आपके लिए वैलिड तिथि है वो 19 अगस्त होती है। अब अगर मैं रोहिणी नक्षत्र की बात करूं तो रोहिणी नक्षत्र 19 तारीख के बाद यानी कि 20 तारीख को रात्रि एक बजकर तिरपन मिनट पर आरंभ हो रहा है। अब ऐसे में क्या है, जो अष्टमी तिथि है वो 11 तारीख को रात को दस बजकर उनसठ मिनट तक ही है और उसके बाद अष्टमी तिथि खत्म होने के बाद नौवीं तिथि में रोहिणी नक्षत्र आरंभ हो रहा है। इसीलिए इस साल हमें जन्माष्टमी रोहिणी नक्षत्र की अनुपस्थिति में रोहिणी नक्षत्र के बिना ही सेलिब्रेट करनी पड़ेगी, क्योंकि अष्टमी तिथि जो है 19 तारीख को दस बजकर उनसठ मिनट पर खत्म हो जाएगी। इसीलिए अगर मैं ज्योतिषी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो आपको क्या करना है, 19 अगस्त को जन्माष्टमी का व्रत रखना है। 19 अगस्त को ही मंदिरों के अंदर आप देखेंगे कि विधि विधान जो भी जन्माष्टमी के हैं वो 19 अगस्त को ही हो रहे हैं। अब बात आती है अगर आप 19 अगस्त को व्रत रखते हैं तो पारण का समय कब है। पारण से मेरा मतलब है जब आप भोजन ग्रहण करते हैं व्रत के बाद, वो समय कब है। पारण का समय होता है जन्माष्टमी से अगले दिन, यानी कि अगर 19 अगस्त की जन्माष्टमी है तो आपको 20 अगस्त को सूर्योदय के बाद सुबह पांच बजकर उनसठ मिनट के बाद जो पारण का समय है वो होता है। अब बात आती है कि आपको कृष्ण महोत्सव जन्माष्टमी जो है कब सेलिब्रेट करनी है। देखिए 18 अगस्त को मैंने आपको बताया कि रात को नौ बजकर बीस मिनट के बाद अष्टमी तिथि आरंभ हो जाएगी और रोहिणी नक्षत्र जो है वो 19 तारीख को रात को एक बजकर तिरपन मिनट के बाद आरंभ होगा। तो ऐसे में आपको 18 अगस्त की रात को जब अष्टमी तिथि आरंभ हो जाएगी, और ये मान्यता है कि कृष्ण जी का जन्म 12 बजे हुआ था, तो जो निशीथ काल है उसमें कृष्ण जी की पूजा करनी चाहिए। निशीथ काल का समय आप एक बार नोट कर लीजिए, निशीथ काल का समय है 18 अगस्त की रात्रि बारह बजकर तीन मिनट से लेके बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। ये जो 44 मिनट की विंडो है, ये जो 44 मिनट का समय है, ये कृष्ण महोत्सव के लिए, खासकर जो कृष्ण जी का बाल्य स्वरूप है उसके पूजन के लिए सबसे महत्वपूर्ण समय है। इसी के दौरान आपको कृष्ण जी की पूजा करनी चाहिए, जन्माष्टमी की पूजा इसी के दौरान करनी चाहिए, चाहे वो आप किसी भी मंत्र उच्चारण से कर रहे हैं या किसी भी विधि विधान से कर रहे हैं, वो इस 44 मिनट के दौरान ही होना चाहिए। तो इस तरीके से मैंने आपको बताया कि जन्माष्टमी के व्रत के दौरान आपको क्या-क्या चीजों की सावधानी रखनी है और कब आपको जन्माष्टमी का व्रत रखना है और जन्माष्टमी के व्रत और पूजा के दौरान क्या सामग्री का यूज करना है। फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरे को WhatsApp कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके भी मुझसे अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं। अंत में मैं यही प्रार्थना करूंगा कि भगवान कृष्ण आपके जीवन में खुशहाली लाए, आपको हर तरह की सुख और समृद्धि प्राप्त होए। नमस्कार।